ओम शांति। ऊंचे ते ऊंचा बाप, सदगति दाता, लिबरेटर, गाइड, हम बच्चों को मीठी शिक्षाएं देकर अपने समान ऊंच बनाते हैं और उनकी हम बच्चों प्रति ये आश है कि हम सदा ही खुश रहें और अपने खुश मिजाज चेहरे से अन्य आत्माओं को भी खुशी देने की सेवा करें। तो आइए रिवाइज़ करते हैं आज के 19 जनवरी 2024 के मधुर महावाक्यों को। सबसे बड़ा पुण्य कौन सा है? बाप को याद करना, किसी को रास्ता बताना। सदा खुश मिजाज कौन रह सकते हैं? जो ज्ञान में बहुत होशियार हैं, जो ड्रामा को कहानी की तरह जानते और सिमरन करते हैं। खुश मिजाज बनने के लिए क्या करना है? श्रीमत पर चलते रहो, अपने को आत्मा समझो, विचार सागर मंथन करो। टीचर और गुरु का काम क्या है? टीचर का काम है शिक्षा देना, गुरु का काम है मंजिल बताना। याद की यात्रा क्यों ज़रूरी है? मुक्ति, जीवन मुक्ति के लिए। कौन सी बात याद रहनी चाहिए? अभी हमारा चौरासी का चक्र पूरा हुआ, अब वापस जाना है। क्या याद रहने से खुशी का पारा चढ़ेगा? यह पुरुषोत्तम संगम युग है, बाप, टीचर, गुरु के रूप में याद रहे। क्या याद रहने से खुशी का पारा चढ़ेगा? यह पुरुषोत्तम संगम युग है, बाप, टीचर, गुरु के रूप में याद रहे। राजा बनने के लिए क्या करना है? प्रजा बनानी है। सर्विस में रहने और न रहने वालों की निशानी क्या है? सर्विस करने वाले नई नई पॉइंट्स को झट पकड़ लेते, सर्विस न करने वालों की बुद्धि में कुछ नहीं बैठता। बच्चों का काम क्या है? सच्ची सच्ची गीता सुनाना। अच्छी सर्विस करने वालों को कौन सा निश्चय होगा? हम माला का दाना अवश्य बनेंगे। महान बनने के लिए बोल पर क्या अटेंशन देना है? काम का बोलो, युक्ति युक्त बोलो, बोल की इकोनॉमी करो, बोल की वैल्यू को समझो, सुख देने वाले शुभ शब्द बोलो, हंसी मजाक के बोल नहीं बोलो। शिव बाबा को याद करने से क्या फ़ायदे होंगे? पाप मिटेंगे, खुशी रहेगी, दुख दूर होंगे, पुण्य आत्मा बनेंगे, हिसाब किताब चुकतू होंगे।
क्या होने से क्या होता है? काम पर पूरी जीत पाने से जगत जीत बनते, बहुत पुरुषार्थ करने से सतयुग के आदि में जन्म लेते, बहुतों को रास्ता बताने से ऊंच पद पाते, खुशी होती। इस जन्म के पाप सुनाने से सिर्फ इस जन्म की हलकाई होती। संग के रंग से भूल करने से आगे से भी जास्ती नीचे गिर जाते। पुण्य करते करते पाप करना शुरू करने से सब पुण्य खत्म हो जाते। श्रीमत का हाथ सदा साथ होने से सारा युग हाथ में हाथ देकर चलते। मनुष्य किन बातों को नहीं जानते? चौरासी के चक्र को, प्रभु राम कौन है, आत्मा परमात्मा को, भक्ति कब शुरू होती है, जिनकी पूजा करते उनको, कौन जास्ती भक्ति करते हैं, भगवान कैसे और कब मिलेगा। पूरा ही संगम युग बाप के हाथ में हाथ देकर श्रीमत के आधार पर हम बच्चों को खुशी-खुशी इस जीवन का सफ़र तय करना है और सदा खुश रहने के लिए इस बात की स्मृति में रहना है कि हम किस युग में हैं, हम क्या बन रहे हैं और बाप, टीचर और सतगुरु रूप में सदा ही हमें याद रहे। ओम शांति।